अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आप लोगों के बर्ड्स भी जो हैं वो भी खैर वाफ़ियत से होंगे। व्यूअर्स, क्या आप लोग भी चाहते हैं कि आप लोगों के पास टॉप ट्रेंडिंग Pairing लगी हो? आप लोग भी चाहते हैं कि जो भी चिक्स निकलें वो ईज़िली सेल हों, सेल ना हो बल्कि आपको एक अच्छी handsome amount of profit earn करके दें। क्या आप लोग भी चाहते हैं कि आप लोगों को ये मसला ना हो कि जो चिक्स निकल रहे हैं वो सेल क्यों नहीं हो रहे, हमें तो किसी ने गाइड ही नहीं किया, जब हमने बर्ड्स ले लिए तो अब उनकी डिमांड ही ख़त्म हो गई। तो अगर आपके माइंड में भी ये सारे क्वेश्चंस हैं तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं पांच ऐसी टॉप Pairing डिस्कस करने लगा हूँ इस वीडियो में, जो कि अगर आप लोग लगाएंगे तो अगला जो कमिंग सीज़न है 2023 और 24 का, उसमें आपके पास सारे वो चिक्स निकलेंगे जो इन डिमांड होंगे, आपके बर्ड्स जो हैं वो इजीली सेल होंगे और आप एक बहुत अच्छा जो है वो प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। किसी का अगर इन्वेस्टमेंट का माइंड है या बिज़नेस का माइंड है, ये ज़रूर पांच Pairing आप लोगों ने अपने शेड में इंक्लूड करनी है। जितनी मैक्सिमम ये Pairing आप लगाएंगे उतना आप अपना प्रॉफिट जो है वो डबल ट्रिपल करते जाएंगे, मल्टीप्लाई करते जाएंगे। तो आज की वीडियो जो है वो आप लोगों ने कंप्लीट देखनी है और आज की वीडियो के एंड पे आप लोगों को पांच Best Pairing का पता चल जाएगा जो कि आप लोग लगाएंगे तो आप लोगों को इसका फ़ायदा होगा। खाली पांच Pairing के खाली पांच Pairing के नाम नहीं बल्कि मैं उनके साथ साथ उनके क्या चिक्स निकलेंगे और किन चीज़ों को अपने माइंड में रखते हुए वो Pairing करनी है वो भी बताऊंगा। और इन पांच Pairing के बाद एंड पे मैं आप लोगों को एक प्रो टिप भी दूंगा ऐसी Pairing की जो कि आगे आने वाले सालों में आप लोगों को बहुत फ़ायदा देगी और जितने टॉप ब्रीडर्स हैं वो इस टाइम उस Pairing पे वर्किंग कर रहे हैं। तो अगर आप जो है वो ये पांच Pairing कर लेते हैं तो इसी में से आप जो है वो वाली Pairing भी बना सकते हैं। तो उसका जो है मैं वीडियो के एंड पे ज़िक्र करूंगा, इसलिए वीडियो आप लोगों ने जो है वो कंप्लीट देखनी है। जो मेरे चैनल पे फ़र्स्ट टाइम आए हैं, वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं, उनको मैं अपना इंट्रोडक्शन करवा दूं। मेरा नाम जो है वो Aamyr Khattak है, मैं Lahore से बिलोंग करता हूं और लव बर्ड इंडस्ट्री में मुझे मोर देन 15 इयर्स हो गए हैं Lovebirds को ब्रीड करवाते हुए। तो जल्दी से जो है वो चैनल को Subscribe कर लें, क्योंकि मेरे चैनल पे ऑलरेडी बहुत जो है वो यूज़फुल टिप्स और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अवेलेबल हैं। साथ ही साथ अगर आप लोगों को और भी कोई मेंटोरिंग या कोई भी हेल्पफुल वीडियो चाहिए हो तो मेरा नंबर जो है वो स्क्रीन पे आ रहा है, आप मेरे से जो है वो डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। और मैं टाइम टू टाइम जो है सीज़न के साथ साथ जो है वो यूज़फुल टिप्स देता रहता हूँ, ताकि मेरे जितने व्यूअर्स हैं या मेरी ये यूट्यूब की जो एक फैमिली है उनको जो है वो इसका फ़ायदा हो। और व्यूअर्स, ये जो मैं पांच Pairing की बात कर रहा हूँ, मैंने ख़ुद भी ये Pairing जो है अगले सीज़न के लिए प्लान की है। तो आप लोगों को पता है जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं कि मैं जो ख़ुद एक Pairing करता हूँ मैं अगलों के साथ भी जो है वो शेयर करता हूँ, ताकि अगले का भी जो है वो फ़ायदा हो। और किसी को अगर आप अच्छा मशवरा दें तो ये भी जो है वो सदका जारिया है। और एज़ अ मुस्लिम हम लोगों को जो है ये काम करना चाहिए। आप लोगों को पता है आजकल जो इकॉनमी के हालात हैं, तो अगर आपके किसी मशवरे से या किसी फ़ायदे से किसी इंसान का जो है वो घर चल जाता है, उसका एक साइकिल चल जाता है, तो इससे बड़ा सदका जारिया जो है वो कोई नहीं है। ठीक है, तो वीडियो आपने कंप्लीट देखनी है। Pairing डिस्कस करने से पहले एक चीज़ जो कि मैं हर वीडियो में जो है उस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देता हूँ, वो है बर्ड्स की पेडिग्री और बर्ड्स की ब्लड लाइन। हर जगह हर किसी से जो है वो बर्ड्स मत परचेज़ किया करें, अपने कीमती पैसे जो हैं वो मत ज़ाया करें। बहुत से लोग हैं जो नए शौकीन हैं, उनको जब बर्ड चाहिए होता है उनको कुछ नहीं पता होता, या बहुत से ऐसे भी लोग जो ऑलरेडी बर्ड्स ब्रीड करवा भी रहे हैं लेकिन वो भी नेट से जो है कोई भी बर्ड उठा के जो है वो लगा लेते हैं। तो व्यूअर्स इस तरह मत करें, सिर्फ रिनाउंड ब्रीडर से बर्ड्स लें ताकि आपके पास कोई फ्रॉड ना हो, और अच्छी ब्लड लाइन के बर्ड्स लें ताकि आपके पास जो है प्रोडक्शन अच्छी आए, चिक्स जो है वो क्वालिटी के हैं, तभी आप जो है उनको सेल कर सकते हैं। तो चलें व्यूअर्स स्टार्ट करते हैं Pairing से। Pairing नंबर वन जो कि मैं डिस्कस करूंगा इस वीडियो के अंदर वो है अल्बाइनो रेड आइज़। आप सबको पता है कि अल्बाइनो रेड आइज़ जो है वो पाकिस्तानियों की जान है, सबसे हॉट आइटम है इस टाइम मार्केट में। और अभी नहीं बल्कि जब से मैंने Lovebirds हॉबी स्टार्ट किया है ये बर्ड जो है नीचे की बजाय ऊपर ही जो है वो जाता रहा है। आगे आने वाले सालों में भी इस बर्ड ने इन डिमांड रहना है। अपने शेड के अंदर ज़रूर albino red eyes into albino red eyes की Pairing करें। बहुत से लोग हैं जिनके पास वीक ब्लड लाइन है, वो अल्बाइनो को स्प्लिट के साथ लगाते हैं या स्प्लिट टू स्प्लिट भी करते हैं, लेकिन तब भी उनके पास जो है वो अल्बाइनो के चिक्स जो है वो सर्वाइव नहीं करते। तो इसीलिए मैंने वीडियो के स्टार्ट में बता दिया था कि आप उस ब्रीडर से बर्ड्स ख़रीदें जिसकी ब्लड लाइन स्ट्रॉन्ग हो, जिसके पास बच्चों की एवरेज जो है वो अच्छी हो। जब मैं एवरेज की बात करता हूँ तो दो या तीन बच्चे अगर एक पेयर पाल रहा है तो इसका बिल्कुल ही मतलब नहीं कि वो बहुत अच्छा बर्ड है। अच्छा बर्ड या अच्छी ब्लड लाइन का मतलब है आपके पास पाँच से सात बच्चों की एवरेज आ रही है, तब अगर आपने कोई पैसे इन्वेस्ट किए हैं तो फ़ायदा है, क्योंकि एक पेयर जब बच्चे पालता है तो दो महीने आपका जो है वो टाइम लगता है चिक्स को प्रॉपरली सेल्फ होने में, ठीक है। तो इसलिए अच्छी लाइन के बर्ड्स लगाएं और इसमें से आपके पास सारे बच्चे जो हैं वो अल्बाइनो रेड आइज ही आएंगे जो कि इन डिमांड है। तो अब बात करते हैं Pairing नंबर टू की। जी व्यूअर्स, Pairing नंबर टू जो है वो है क्रीमिनो की। क्रीमिनो इंटू क्रीमिनो पे मैं एक सेपरेट वीडियो जो है वो भी बना चुका हूँ Blue2 वर्किंग के लिए। क्रीमिनो इंटू क्रीमिनो जब आप Pairing करेंगे तो आप लोगों के पास चिक्स दो तरह के आएंगे, क्रीमिनो भी आएंगे, अल्बाइनो रेड आइज भी आएंगे। क्रीमिनो आप सेल कर सकते हैं और अल्बाइनो रेड आइज जो है वो काम के बर्ड्स हैं, उनको आपने होल्ड करना है, वो वर्किंग के बर्ड हैं, वो पॉसिबल Blue2 हैं। पॉसिबल Blue2 क्या होता है, इनको किस तरह लगाना है, इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है मैंने। मैं उस वीडियो का लिंक जो है वो इसी वीडियो के साथ डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप कंप्लीट वो वीडियो देखेगा, आप लोगों को जो है इंशाल्लाह इस चीज़ की समझ आ जाएगी। लेकिन क्रीमिनो इंटू क्रीमिनो Pairing तभी सक्सेसफुल होगी अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन के चिक्स लगे हुए हैं, वरना अगर आप कहीं से भी क्रीमिनो उठा के लगा लेंगे तो जो भी चिक्स निकलेंगे वो सर्वाइव नहीं करेंगे, या तो डेड इन शेल का आपको इशू आएगा, या जो बच्चा निकलेगा वो within two to three days या निकलते साथ ही जो है वो मर जाएगा, एक्सपायर हो जाएगा। तो अपने पैसे मत वेस्ट करें, अच्छे ब्रीडर से अच्छी लाइन के बर्ड्स लें ताकि मैं जो आपको Pairing रिकमेंड कर रहा हूँ उससे आपको वैसा ही फ़ायदा हो जैसा कि होना चाहिए, ठीक है।
तो सेकंड Pairing जो है वो Cremino इंटू Cremino है। ये Pairing आपने ज़रूर जो है अपने अगले सीज़न के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड करनी है। अब चलते हैं Pairing नंबर थ्री की तरफ। व्यूअर्स, Pairing नंबर थ्री जो है वो है albino red eyes into Cremino. अब आप सोचेंगे कि अल्बाइनो का सेपरेट Pairing मैंने वन में भी बता दिया है, Pairing नंबर टू में मैंने Cremino का बता दिया है, तो Pairing नंबर थ्री में फिर मैं अल्बाइनो इंटू Cremino क्यों कह रहा हूँ? इसकी एक वजह यह है कि सबसे पहली Pairing जो मैंने बताई है वो मैंने कम बजट के लोगों के लिए बताई है। मैं जितनी Pairing डिस्कस कर रहा हूँ वो स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूँ, नीचे से स्टार्ट करके ऊपर तक लेके जा रहा हूँ, ठीक है। Pairing नंबर वन जो है वो उनके लिए है जो ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते। Pairing नंबर टू जो है वो specifically blue to bird produce करने के लिए है, क्योंकि आगे आने वाले सालों में Blue2 बर्ड की बहुत ज़्यादा डिमांड होनी है। तो मैं हर किसी को रिकमेंड कर रहा हूँ कि Blue2 पे ज़रूर वर्किंग करें। Pairing नंबर थ्री जो है ये टोटली कमर्शियल Pairing है। जब आप अल्बाइनो रेड आइज़ को Cremino के साथ लगाएंगे, या तो आपके पास अल्बाइनो रेड आइज़ Chicks आएंगे या Cremino आएंगे, इसके अलावा तीसरा कोई बच्चा नहीं आएगा। अल्बाइनो की वैसे ही इतनी डिमांड है और Cremino जो आपको पता है, एक तरफ आप तीन अल्बाइनो सेल करें, एक तरफ एक ही Cremino सेल करें, आपके पैसे जो है वो रिकवर हो जाते हैं। कितने Creminos आएंगे ये डिपेंड करता है क्लच टू क्लच, तीन भी आ सकते हैं, चार भी आ सकते हैं, मेरे पास किस, किसी किसी क्लच में पांच भी आए हुए हैं। तो Pairing नंबर थ्री जो है वो albino red eyes into Cremino है। ये Pairing भी अपने जो है पोर्टफोलियो में ज़रूर ऐड करें और अगले आने वाले सीज़न के लिए ये Pairing मैं हर किसी को रिकमेंड करता हूँ अगर आप अच्छी अमाउंट जो है वो अर्न करना चाहते हैं। अब आते हैं Pairing नंबर फोर की तरफ। Pairing नंबर फोर उनके लिए है जिनका बजट ज़्यादा है और जो अफोर्ड कर सकते हैं। मैं उनको यही रिकमेंड करूंगा कि ये Pairing ज़रूर अपने शेड में जो है वो लगाएं। और Pairing लगाने का यही मतलब है कि आपने अभी जो है सीज़न से पहले ही अच्छे, अ, साइज़ के, ठीक है, स्ट्रॉन्ग लाइन के पट्ठे ले लेने हैं और उनको जो है आपने तैयार करना है अगले सीज़न के लिए। Pairing नंबर फोर जो है वो है पेल फेलो ओपलाइन की, ठीक है। पेल फेलो ओपलाइन की Pairing के दो तीन तरीके हैं, मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। एक तरफ तो है कि आप एक विजुअल बर्ड लगाएं पेल फेलो ओपलाइन, और दूसरी तरफ जो है आप ओपलाइन स्प्लिट पेल फेलो का बर्ड लगाएं, ठीक है। दूसरा जो बंदा अफोर्ड कर सकता है pale fallow opaline into pale fallow opaline में, उसको ज़रूर ये Pairing रिकमेंड करूँगा। अब यहाँ पे काफ़ी व्यूअर्स कहेंगे कि पेल फेलो तो बहुत वीक ब्लड लाइन है, तो भाइयों, अ, अल्बाइनो रेड आइज़ और Cremino भी वीक ब्लड लाइन है, लेकिन अगर आप स्ट्रॉन्ग लाइन के बर्ड्स लगाएंगे तो चिक सर्वाइव करेंगे। और मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि मैंने pale fallow opaline into pale fallow opaline visual Pairing भी की हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास सारी Chicks की जो है वो एवरेज बिल्कुल ठीक है। तो ये सब बातें होती हैं ब्लड लाइन पे। अगर अच्छी लाइन का बर्ड लगाएंगे, इवन कि आपको कॉस्टली मिलेगा, लेकिन एक तरफ अगर आप पांच Pairing लगाएं और एक तरफ सिर्फ एक ही अच्छा पेयर लगा लें, आपके पास सारे विजुअल बच्चे आएंगे, आपके पैसे जो हैं वो एक ही क्लच में जो है वो रिकवर हो जाएंगे। तो जो तो अफोर्ड कर सकते हैं वो visual pale fallow opaline into visual pale fallow opaline की ही वर्किंग करें। वर्किंग को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए एक तरफ आप ब्लू सीरीज़ का बर्ड रखें, एक तरफ आप ग्रीन स्प्लिट ब्लू सीरीज़ का जो है वो बर्ड रखें।
ठीक है। लेकिन इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं कि आप दोनों तरफ ब्लू सीरीज़ का बर्ड नहीं लगा सकते, आप लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बर्ड्स के कलर डार्क हो, उनका साइज़ इंप्रूव हो, तो मैं ये रिकमेंड करूँगा एक तरफ ब्लू सीरीज़ का बर्ड हो। ब्लू सीरीज़ का मतलब blue opaline pale fallow, violet opaline pale fallow या पार ब्लू ओपलाइन पेल फेलो, और दूसरी तरफ green opaline pale fallow split B one B two या स्प्लिट ब्लू बर्ड जो है वो आपके पास होना चाहिए। तो ये Pairing नंबर फोर है और ये आगे आने वाले सालों में बहुत टॉप की Pairing जो है वो चलेगी। अगर आप अच्छे पैसे कमाना चाहते हैं तो पेल फेलो ओपलाइन जो है वो ज़रूर अपने शेड में लगाएं जिनके पास बजट है, क्योंकि आने वाले सालों में अगर आप ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं तो ये Pairing आपके लिए सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड और बेस्ट है। और मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए हैं। तीसरा तरीका मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता, स्प्लिट इनटू स्प्लिट, वो वेस्टेज ऑफ टाइम है, ठीक है। व्यूअर्स, पांचवी Pairing जो कि मैं अगले सीज़न के लिए आपको रिकमेंड करता हूँ वो है डेल्यूट ओपलाइन की Pairing. Dilute opaline, dilute opaline जो है वो नया बर्ड आया है अभी दो तीन सालों में ही और ये मार्केट में बहुत ज़्यादा जो है वो फेमस हो गया है अपने कलर्स की वजह से, अपनी खूबसूरती की वजह से। डेल्यूट ओपलाइन की Pairing में मैं सिर्फ आपको यही Pairing रिकमेंड करूँगा कि दोनों तरफ आप विजुअल डेल्यूट ओपलाइन बर्ड्स लगाएं। आपने बिल्कुल स्प्लिट बर्ड्स पे टाइम नहीं वेस्ट करना। एक ये ब्लैक आई बर्ड है, इसमें कोई मोर्टेलिटी का मसला नहीं है। सेकेंडली, स्प्लिट की कोई डिमांड नहीं रही अभी। आप visual, uh, dilute opaline into visual dilute opaline लगाएं, उसी से आपको फ़ायदा है। काफ़ी लोग जो हैं वो अपने बर्ड सेल करने के लिए कहते हैं कि आप स्प्लिट लगा लें, आपका बजट कम है, लेकिन मैं वही Pairing रिकमेंड करता हूँ जिससे अगले को फ़ायदा हो, जिससे अगले का टाइम ज़ाया ना हो, पैसे जो हैं वो वेस्ट ना हो। तो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता स्प्लिट की Pairing का। किसी का बजट कम है तो जो मैंने शुरू में Pairing बताई है वो वही लगा ले, इस पर अपना टाइम ना ज़ाया करे। और किसी का अगर बजट अच्छा है तो वो, अ, visual dilute opaline into visual dilute opaline ही लगाए, उसी से जो है आप अच्छे पैसे जो हैं वो अर्न कर सकते हैं। व्यूअर्स, अब मैं बात करूंगा अपनी प्रो टिप के बारे में, जो कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको बताई है कि मैं इन्हीं Pairing में से आपको एक ऐसी Pairing बताऊंगा जो कि आने वाले तीन चार सालों में भी आपको जो है फ़ायदा देगी और सबसे एक्सपेंसिव आपका चिक सेल होगा। जी व्यूअर्स, मैंने जो Pairing आपको बताई है, Pairing नंबर फोर और फाइव, फोर में मैंने आपको बताया पेल फेलो ओपलाइन और फिफ्थ में मैंने आपको बताया डेल्यूट ओपलाइन। आपने, अ, फोर और फिफ्थ Pairing से जब दो क्लच ले लेने हैं तो फिर आपने आपस में इन पेयर्स को जो है वो तोड़ देना है। आपने पेल फेलो ओपलाइन को लगा लेना है डेल्यूट ओपलाइन से और दूसरी तरफ डेल्यूट ओपलाइन का पीस तोड़ के आपने पेल फेलो ओपलाइन से लगा लेना है। इससे आपके पास Chicks क्या आएंगे? इससे आपके पास सारे ब्लैक आइज Chicks आएंगे, लेकिन वो स्प्लिट होंगे पेल फेलो के भी और स्प्लिट होंगे डेल्यूट के भी, होंगे सारे ओपलाइन Chicks, क्योंकि आपकी दोनों तरफ जो है वो पेल फेलो ओपलाइन और डेल्यूट ओपलाइन का बर्ड लगा हुआ है। लेकिन जो Chicks आपके पास आएंगे वो आएंगे स्प्लिट पेल फेलो और स्प्लिट जो है वो, अ, डेल्यूट के। और इसको आप अगले साल आपस में Pairing करके Chicks की आप पेल फेलो डेल्यूट ओपलाइन का बर्ड प्रोड्यूस कर सकते हैं। अभी जितने बड़े ब्रीडर्स हैं वो सब इसी पे वर्किंग कर रहे हैं और ये चिक अभी तक Pakistan में बहुत कम लोगों के पास है और बहुत ज़्यादा वो इसकी प्राइस जो है वो डिमांड कर रहे हैं। तो अगर आप भी ये Pairing टाइमली कर लेंगे तो आप भी उन पाइनियर्स, उन लोगों में से होंगे जिनके पास एक्सपेंसिव चिक आया होगा और वो टाइम पे जो है एक अच्छी अमाउंट जो है वो कैश करवा सकते हैं। तो इस तरह की यूज़फुल टिप्स अगर आप चाहते हैं कि मैं आप लोगों के साथ शेयर किया करूं, तो जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे आने वाले दिनों में मैं इसी तरह आप लोगों के साथ यूज़फुल टिप्स शेयर करूँगा, जिससे आप लोग जो है पैसा भी इन्वेस्ट करके Lovebirds में एक अच्छा प्रॉफिट जो है वो अर्न कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो कमेंट में ज़रूर बताएं और मुझे ये भी बताएं कि इन पांच Pairing में से आप लोग कौन सी Pairing जो है उसके बारे में प्लान कर रहे हैं Next Season के लिए। और जिन्होंने चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया वो काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर दें। और व्यूअर्स, ये वीडियो अपने बाकी भी जितने दोस्त या फैमिली मेम्बर्स हैं जो कि बर्ड्स हॉबी में हैं या आना चाह रहे हैं उनके साथ ज़रूर शेयर करें। आपकी एक वीडियो शेयर करने से भी अगर उनको इसका फ़ायदा हो जाएगा तो आपको भी जो है उसका सवाब मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए जो है, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द इसी तरह मज़ेदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। ओके व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।